हेलो प्रेंट्स आज हम सीखेंगे अक्सल में सम एवेज और काउंट के बारे में अगर आपको फॉर्मला लगाना होता है तो जैसे यहां पर संख्या लिखनी सेल्स में अमाल यह सम लगाना है या अवेज लगाना है तो एड़ लिखेंगे आप सम लिखेंगे ब्रकेट लगाएंगे उसके बाद अपनी एरो की को आप मूव कराओगे जहां से स्टार्ट करन तो इस तरीके से आप क्या करते हो अपना फॉर्मॉला एपलाई करते हो लगाते हो इसी सेल्म में अगर हमने कुछ टाइप किया है और उसके लिखेंगे हमारे पास की है एक टू या फिर हम यहां पर फंक्शन में जाकर के भी इसको डिलीट करके नई वल्यू को एंटर कर स ट्रेंगे या एफटू प्रस करेंगे और इसको स्लेट करकर डेंगे और यहान नई वल्यू डाल रहेंगे अगर आप सेल्स इन पर नंबर दिए हूए उनको सिल्थ करते हो तो यहां पर आप देखोगे यहां पर उनका एवरेज काउंट और सम करता है एक्सल में सम करने के लिए हम पहले यहां पर कुछ नंबर्स टाइप कर लेते हैं जैसे कि माले में 56, 65, 45 इस तरह के से लिख लिए अब इनको माली हमको सम करना है इन किनों पर जोड़ना है तो हम क्या करेंगे यहां पर फॉर्मुला लिखेंगे एड़रेट सम और उसके अगर के डाउन एरो की को लास्ट नंबर पर ले आकर एंटर करेंगे तो इसका टोटल यहां पर आपका आ जाएदा दूसरा तरीका क्या है कि आप इसको टीनों नंबर्स को सेलेट कीजिए और फिर आल्ट के साथ प्लस की प्रस कर दीजिए तो नीचे टोटल अपने आप आजाएदा अगर इन टीन नंबर्स का जो की यहां दिये हुए हैं इनका सम निकालना है तो आप क्या करोगे तीनों को स्लेक्ट करोगे और के साथ प्लस करोगे तो इनका सम लिख करके आजाएदा सम करने के लिए आप प्लस प्रस करोगे फिर सेल पर क्लिक करोगे फिर प् अब बी वाले कॉलम में नंबर्स लिखे हूए है तो इनका सिफ सम आए रहा अगर हम यहां पर सी वाले में भी कुछ नंबर्स जाल गए और इन सब का हमको सम चाहिए तो यह क्या करेंगे आड़रेट सम लिख कर के ब्रैकिट लगा करके इन सब को सिलेट कर लेंगे और एंट लगाएंगे फिर सेल्स कर लेंगे और एंटर करेंगे तो एवरेश आ जाए एक नमबर ऑफ सेल्स जिन पर वैल्यू लिखी हुई है वो कितनी है एक सेलेक्शन में वो बताना जैसे कि यहां मैंने किया डरेट काउंट ब्रकेट दे करके मैंने इसको यहां से यहां से रही तक शेल्ट करके एंटर कर दिया तो यहां पर तीनीं पर डिखा तो आगा निश्ध में हैं और आडाल गार तो कउंड मेरा चेंज हो जाएगा यह हम कोई number delete कर देंगे तो मेरा count change हो जाएगा count में क्या होता है कि हम count पार formula लगाते हैं तो यहाँ पर जिन cells पर number लिखे होते हैं सिफ उन्हीं का count आता है अगर किसी cell पर यहाँ पर मैं alphabett डाल दूँगा तो उसका count यह नहीं करेंगा अगर हम चाहते हैं कि alphabet का भी count करें तो हम क्या करेंगे formula को change करेंगे तो change करने के लिगा करेंगे F2 प्रेस करेंगे और यहाँ पर count किज़े count A करके enter करेंगे तो अब यह वो भी cells count करेंगा जहाँ पर कुछ और लिखा होगा यानि कि number लिखा होगा या फिर कोई symbol दिया होगा तो यह उसको भी count कर लेगा